करनाल नैशनल हाइवे पर करन लेग के पास एक दर्दनांग सड़क हाथसे में एक व्यक्ति और एक महिला की मोत हो गई दर सल बाईक सवार महिला और व्यक्ति को प्राइवेट बस ने कुछ लदिया जिस कारण दोनों की मोत हो गई मिली जानकारे के अनुसार हाथसे की वज़ा यह है पता लगी है कि दिल्ली चंडिगर हाइवे पर एक बैग गीरा पड़ा था जिसे उठाने गए तो अचानक यह हाथसा हो गया दोनों बस की चपेट में आ गए वहीं पूलिस मामले की जाच कर रही है और हाथसे की वज़े है और बस के ड्राइवर की पूलिस ने तलाश शुरू कर दी है क्योंकि मोके से बस चालक उस दूरी पर ही बस छोड़कर फरार हो गया था फिलाग दोनों मृतिकों के शवों को पोस्ट माटम के लिए कलपना चावला मर्चरी हाउस में रखवाया गया है और पूलिस मृतिक के परिजिनों की इसकी सूचना दे दी गई है और वह मंगल कल कर लगी है जो आल अवस्तावी अस्पिटिन है थे जो डाक्टर ने इनको मृत गोसी दूनों की मूत बहुत है और उनके बारसान को पता करने के लिए उनसे प्रटेक्ट किया जा रहा है जो मृत नहीं को नहीं पता चला है और इनके घर का परोस का इक नंबर मिला है इनके परस से तो उस मूबाइल नंबर के कॉंटेक्ट किया है वो गरवालों को अभी सुचित कर रहे हैं अभी उनकी घर का कोई सदेश्या भी यहां आया नहीं है यह एक्सिटेंट का हुए थी यह जिल्मिल टापे के पास हुआ है ओर बरिज का कौन सी बस थी जी प्राइविट बस थी और ड्राइवर को पकड़ लिया गया जी फरा रहा है और बस को कबजे में ले लिया थी आगे क्या कुछ कारवाई होगे बस आगे इसके वारसान को पता करके न और परचरदज करेंगे और इसका को स्माटम कराएं ऐसे ही लेटेस्ट ख़बरे पानी के लिए सब्स स्क्राइब बटन पर स्लिक कर बेल आइकोन को दबाएं